नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों यहां पर हम आपके लिए लेकर आए हैं इतिहास के क्वेश्चंस। बहुत ही शानदार history के क्वेश्चंस हैं। आपको इनमें से 50% मतलब आधे क्वेश्चन सही करने हैं तो आपका सिलेक्शन चांसेस रहेंगे कि आपकी तैयारी अच्छी है, तो जितना अच्छा आपका स्कोर उतने ज़्यादा सिलेक्शन के चांसेस। अंग्रेजी संसद में भारत सरकार अधिनियम कब पारित हुआ? तो यहाँ पर ऑप्शंस में से सही आंसर हो जाएगा आपका अठारह में पारित हुआ। क्वेश्चन नंबर दो देख लीजिए, इसमें आपसे पूछा गया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ छियानवे का अधिवेशन निम्नलिखित में से किसके लिए विख्यात है? तो जो अठारह सौ छियानवे में जो अधिवेशन हुआ था वो पहली बार वहाँ पर राष्ट्रीय गीत गाया गया था। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन, इसमें आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? तो भारतीय प्रेस के मुक्तिदाता के नाम से सर चार्ल्स मेटकॉफ फेमस है। Charles Metcalfe option number B में दिया है तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चार, समुद्री व्यापार के संदर्भ में कार्ताज व्यवस्था का उपयोग किसके द्वारा किया गया? तो जो कार्ताज व्यवस्था थी वो आपकी पुर्तगालियों द्वारा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, यूज किया गया। क्वेश्चन नंबर पाँच देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें आपसे पूछा गया सुरेंद्र नाथ बनर्जी के बारे में, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? केवल एक कथन है जो सही नहीं है, तो हम डायरेक्ट आंसर आपको बता देते हैं देख के। ये है आपका ऑप्शन नंबर डी, जो है इन्होंने आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर साधारण ब्राह्मो समाज की स्थापना की, ये गलत है। तो आपका क्यों गलत है? क्योंकि आनंद मोहन ब्राह्मो समाज की स्थापना जो है सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की थी और साधारण ब्राह्मो समाज की स्थापना आनंद मोहन बोस, शिवनाथ शास्त्री, शिवचंद्र सेन, उमेश चंद्र दत्ता ने की थी। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर छः में क्या पूछा गया है? स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि किस घटना के विरोध में वापस कर दी थी? तो नाइटहुड की उपाधि जलियांवाला बाग हत्याकांड, ऑप्शन नंबर बी, इसके कारण वापस कर दी थी किसने? रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, मुस्लिमों के लिए अलग मतदाता दल के लिए किस कांग्रेस अधिवेशन को जाना जाता है? तो अलग मतदाता दल मुस्लिमों के लिए ये जो था लखनऊ अधिवेशन, ऑप्शन नंबर सी 1916 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। लखनऊ से याद आया यूपी, यूपी से याद आया सीएम और यार राज्यपाल। तो कमेंट करके बताइए यूपी के राज्यपाल और सीएम का नाम, देखते हैं किस किस को पता है। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, भारत में पहली यूरोपियन बस्ती किस स्थान पर थी? बताइए। ये रहे आपके ऑप्शन, सूरत, चेन्नई, यहाँ पर कोची और चिनसुरा। किसकी बात हो रही है? यूरोपियन बस्ती की। तो यूरोपियन बस्ती कोची, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। केरल के एर्नाकुलम जिले में स्थित कोची फोर्ट भारत में पहली यूरोपियन बस्ती थी। यह जल से घिरा हुआ स्थान था। यह कोची के दक्षिण में, दक्षिण पश्चिम में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नौ, निम्नलिखित में से किस राज्य ने अंग्रेजों को मुक्त व्यापार के लिए सुनहरा फरमान जारी किया था? तो अंग्रेजों को मुक्त व्यापार के लिए सुनहरा फरमान गोलकुंडा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दस, सलबाई की संधि किस युद्ध से संबंधित है? तो सलबाई की संधि यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लेते हैं। बक्सर की लड़ाई ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा किसके साथ लड़ी गई थी? तो बक्सर की लड़ाई जो लड़ी गई थी वो लड़ी गई थी आपकी मीर कासिम के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। वुड डिस्पैच को ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तेरह, वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम और शस्त्र अधिनियम किस वायसराय के द्वारा पारित किया गया? तो ये जो दोनों अधिनियम थे ये पारित किए गए थे आपके लॉर्ड लिटन के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, याद रखना अठारह सौ छिहत्तर से अठारह सौ अस्सी के दौरान भारत के वायसराय थे लॉर्ड लिटन और अठारह सौ छिहत्तर से अठहत्तर के अकाल को सही ढंग से ना संभाल पाने के लिए उनकी कड़ी आलोचना भी की गई। उन्होंने वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम व शस्त्र अधिनियम अठारह सौ अठहत्तर को पारित किया था। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से किस वायसराय की हत्या उनके कार्यकाल के दौरान की गई थी? तो यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें से सही आंसर हो जाएगा आपका option number A, Lord Mayo की हत्या जो की गई थी उनके कार्यकाल के दौरान ही की गई थी। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। लॉर्ड रिपन ने हंटर आयोग का गठन किस लिए किया था? तो लॉर्ड रिपन के द्वारा हंटर आयोग का जो गठन हुआ था भारत में शिक्षा सुधार के लिए हुआ था। आपको बता दें लॉर्ड रिपन ने तीन फरवरी अठारह सौ बयासी को सर विलियम हंटर की अध्यक्षता में शिक्षा आयोग का गठन किया था और विलियम हंटर वायसराय की कार्यकारी परिषद के सदस्य थे। अब विलियम हंटर नाम था तो उसको हंटर आयोग भी याद रखिएगा शिक्षा में सुधार के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय टंकण कागजी मुद्रा अधिनियम किस वायसराय ने पारित किया? तो भारतीय टंकण कागजी मुद्रा अधिनियम यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका option number C, Lord Curzon द्वारा ये पारित किया गया था। जनवरी 1899 में लॉर्ड कर्जन को भारत का वायसराय नियुक्त किया गया था, याद रखिएगा। उन्होंने भारतीय टंकण कागजी मुद्रा अधिनियम अठारह सौ निन्यानवे में पारित किया। भारत को स्वर्ण मानक की शुरुआत भी माना जाता है इसी समय। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसे मराठा मैकियावेली कहा जाता है? तो मराठा मैकियावेली सही आंसर हो जाएगा नाना फडणवीस को मराठा मैकियावेली बोला जाता है। पेशवा शासन के दौरान नाना फडणवीस जो थे महाराष्ट्र मराठा साम्राज्य के प्रभावी मंत्री और कूटनीतिज्ञ थे, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, श्रीरंगपट्टम की संधि का संबंध किस युद्ध से है? तो श्रीरंगपट्टम की संधि का संबंध तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध से है, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन कई बार आया हुआ है, ठीक है, अठारह मार्च सत्रह सौ बहत्तर। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। पूना समझौते के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका, यह समझौता जवाहरलाल नेहरू और अंबेडकर के बीच में हुआ था, ये कथन असत्य है। किस किस के बीच में हुआ था? तो ये हुआ था महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच में। हालांकि महात्मा गांधी जी ने साइन नहीं किए थे, उनके अनुयायियों द्वारा साइन किया गया था। क्वेश्चन अगला देखिए, महाद सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? तो महाद सत्याग्रह से यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं, doctor Bhimrao Ambedkar ji, option number B यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। जो है 20 मार्च 1927 को किया गया था। यह सत्याग्रह महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले के महाद नामक स्थान पर किया गया था, इसलिए इसका नाम महाद सत्याग्रह है। अगला क्वेश्चन देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष बॉम्बे को पुर्तगालियों से प्राप्त किया? तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में बॉम्बे को पुर्तगालियों से प्राप्त किया था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। गुलामगिरी नामक पुस्तक इनमें से किसने लिखी थी? तो गुलामगिरी नामक पुस्तक लिखी गई थी ज्योतिबा फुले के द्वारा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर तेईस में आपसे पूछा गया है, रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि किस वर्ष दी गई थी? तो ये क्वेश्चन कई बार आया हुआ है। 1915 में नाइटहुड की उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर को मिली थी। आपको बता दें कि जो है ब्रिटिश सरकार ने इनको सम्मानित किया था नाइटहुड की उपाधि से, ठीक है। और 13 अप्रैल 1919 में जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तो इससे दुखी होकर इन्होंने ये उपाधि ब्रिटिश सरकार को वापस भी कर दी गई थी, ठीक है, इनके द्वारा। स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो उस समय J B Kripalani ji, option number B बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कमेंट करके बताइए जे बी कृपलानी जी का फुल नाम, पूरा नाम क्या है, देखते हैं आप लोगों में से किस किस को पता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे स्वतंत्रता के समय। और ये रहा आपका आज का आखिरी क्वेश्चन, भारतीय पुरातत्व विभाग को स्थायी संस्था कब बनाया गया था? तो भारतीय पुरातत्व के बारे में आपको पता ही है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। 1906 में बनाया गया था। आपको बता दें स्थापना 1861 में अलेक्जेंडर कनिंघम ने की थी, लेकिन इसको स्थायी 1906 में बनाया गया था। तो ये दो सन में कंफ्यूज नहीं होना, 1861 और 1906 ये अलग अलग है, ठीक है। तो दोस्तों 25 में से कितने नंबर आ रहे हैं कमेंट करके बताओ। एक क्वेश्चन पूछता हूं आपसे, आपको बताना है गुजरात में जो लोथल है, वो लोथल जो प्राप्त हुआ था हड़प्पा युगीन, वो किस नदी के किनारे था? कमेंट करके बताइए लोथल किस नदी के किनारे हैं। देखते हैं आप लोगों में से कितने लोग सही आंसर दे पाते हैं। आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। प्लीज़ चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक अभी तक नहीं किया पूरा देखने के बाद तो ज़रूर लाइक कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, ख्याल रखिए, धन्यवाद।